यह एक काल्पनिक कहानी है। इस कहानी को सच मानने का कोशिश न करें। अगर आपको यह कहानी पढ़ी अच्छा लगे और आगे सुनने का मन हो तो कमेंट जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। अब तक आपने सुना कि जंगल में जाने से राजा प्रतिबंध लगा देता है और एक अकेला लड़का जिसका नाम विराट है वह एक बंगला में रहता और उसका खाने पीने का इंतजाम परियां करती है। आखिर विराट कौन है जिसके लिए परियां खाने पीने का इंतजाम करके देता है? अब आगे सुनिए। विराट नदी के किनारे किनारे चलना शुरू कर देता है। चलते चलते विराट को अब भूख सताने लगता है। विराट सोचता है क्यों न मैं इस नदी से एक मछली पकड़ लेता हूँ और फिर उसे खाकर अपना भूख मिटा लूं। विराट मछली पकड़ने के लिए अगल बगल के वस्तुओं एक कांटा बना लेता है और मछली पकड़ने के लिए नदी के किनारे बैठ जाता है। बहुत देर तक कोशिश करने बाद एक मछली उसके कांटे में फंस जाता है। विराट बहुत खुश हो जाता है। जब मछली को बाहर निकालता है उसे सुनाई देती है कि मुझे पानी से बाहर मत निकालो, मैं मर जाऊंगी, मुझे बाहर निकालो। विराट यह सुनकर डर जाता है कि यह कौन है जो मनुष्य की तरह बोला, क्योंकि यहाँ तो सिर्फ मैं ही हूँ, एक मनुष्य और तो यहाँ कोई नहीं है। पानी से फिर आवाज आती कि मैं हूँ जो तुम्हारे कांटे में फंसा हुआ हूँ। विराट और भी डर जाता है कि एक मछली इंसानों की तरह कैसे बोल रही है। वह मछली बोलती है कि डरो नहीं, मैं तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचाऊंगा, बस मुझे कांटे से बाहर निकलो, तुम मुझसे जो भी वस्तु मांगोगे मैं तुम्हें दूंगा। विराट बोला, सच में दोगे? डरते हुए बोला। मछली बोली, तुम डरो नहीं, मुझे कांटे से बाहर निकालो। विराट डरते डरते मछली को कांटे से बाहर निकाल देता है। मछली कांटे से बाहर होकर पानी के अंदर चले जाते हैं और फिर कुछ क्षण बाद पानी से एक जलपरी निकलती है। वह देखने में बहुत ही खूबसूरत थी। उसका उम्र और विराट का उम्र एकदम बराबर था। वह जलपरी विराट से बोलती है कि तुम मुझसे कोई भी वस्तु मांग सकते हो, क्योंकि तुमने मेरी जान बख्शी है, इसलिए कुछ भी मांगो मैं वह तेरा इच्छा पूरी करूंगी। विराट को उस वक्त बहुत भूख लगा था, इसलिए उसने कुछ खाने को मांगा। तो जलपरी कहा कि तो तुम्हें मेरे साथ पानी में जाना होगा। परी यह बात इसलिए कहा क्योंकि उसे विराट से प्यार हो गया था। विराट को किसी तरह वह जलपरी जल लोक में ले जाना चाहता था। विराट को बहुत जोर से भूख लगा था, इसलिए कुछ भी न सोचकर पानी में चले जाता है। विराट का सिर डूबते ही वह एक अलग दुनिया में चले जाता है। विराट को जलपरी अपने घर में लेकर जाता है। विराट को अच्छा लगता है, खाना परोसा जाता है। विराट वह लजीज खाने को देखकर खुद को रोक नहीं पाता है। खाना खाने के बाद विराट को बहुत नींद आ रही थी। विराट ने जेलवी, जेलवी उस जलपरी का नाम था, से कहा कि मुझे नींद आ रही है। जेलवी बोली, चलो मैं तुम्हें बिस्तर तक लेकर चलता हूँ। विराट बिस्तर पर लेट जाता है। थोड़ी देर बाद विराट की आंखें बंद हो जाती है। विराट गहरी नींद में चले जाता है। इसका मौका उठाकर जेलवी उसके बिस्तर पर जाकर लेट जाता है।
और जबरदस्ती विराट के साथ शारीरिक संबंध बना लेता है, जिससे विराट बहुत ही ज्यादा दुखी हो जाता है। अब विराट का शादी जबरदस्ती जेलवी से करा देता है। इस शादी से जेलवी तो खुश था, लेकिन विराट खुश नहीं था। कुछ दिन बीत जाता है, विराट अब जल लोक को ही अपना दुनिया मान लेता है और वही जल विद्या लेने लगता है। कुछ साल तक विद्या लेने के बाद वह जल को अपने कंट्रोल में कर सकता था। विराट एक दिन अपने बिस्तर पर गहरी नींद में रहता है तो उसके ख्वाब में एक परी आती है। यह वही परी है जो विराट के बंगला में कैद किया हुआ था। यह विराट को बोलती है कि तुम्हारा दुनिया यह जल लोक नहीं है, तुम तो परी लोक के राजकुमार हो, तुमको परी लोक जाकर सभी परियों को बचाना होगा। विराट की आंखें खुल जाती हैं। विराट जेलवी के जादू से मुक्त हो जाता है। अब उसे सब कुछ याद आ जाता है। विराट अब इसी फिराक में रहता है कि मैं इस जल लोक से बाहर कैसे निकलूं। विराट एक दिन जेलवी के साथ बैठकर बातें करते करते जेलवी से पूछता है कि अगर कोई जल लोक से बाहर निकलना चाहे तो कैसे बाहर निकल सकता है। यह सुनकर जेलवी बोलती है कि विराट तुम मुझे छोड़कर जाना चाहते हो। विराट बोला, तुम ऐसा कैसे सोच सकते हो कि मैं तुम्हें छोड़कर उस बेकार का दुनिया में जाना चाहूंगा। जेलवी विराट के बातों में आ जाता है और वह राज बता देता है। जेलवी बोलती है कि अगर कोई जल लोक से बाहर निकलना चाहता है तो उसे तिलिस्मी अंगूठी पहननी होगी, जो एक अंगूठी मेरे पास भी है। विराट बोला, तो जेलवी तुम जल लोक से बाहर जाते हो? जेलवी बोली, हाँ मैं जाता हूँ, मगर तुम्हारे उस बेकार की दुनिया में नहीं, मैं तो परी लोक जाती हूँ। जेलवी और इससे आगे कुछ नहीं बताता है, क्योंकि जेलवी को शक हो जाता है कि कहीं सब कुछ याद तो नहीं आ गया है। जेलवी विराट के पास से उठकर अपने जादुई कुंड के पास चले जाता है और देखती है कि विराट मेरी जादू है या नहीं। जेलवी देखती है कि विराट पर उसका जादू नहीं है। जेलवी चौंक जाती है कि मेरा जादू कोई कैसे काट सकता है। जेलवी गुस्से से जांच कराने लगती है कि मेरा जादू किसने विराट पर से काटा है। जेलवी जादुई कुंड में देखती है कि एक परी विराट के ख्वाब में आकर विराट को सब कुछ याद दिला दिया है, जिससे मेरी जादू विराट से हट गया है। जेलवी विराट पर फिर से जादू करने का प्रयास करता है, लेकिन विराट पर उसके जादू का कोई भी असर नहीं होता है। लेकिन विराट जेलवी को यह सब कुछ करते हुए देख लेता है, इसलिए विराट जेलवी के उस पर जादू होने का नाटक करता है। यह एक काल्पनिक कहानी है, इस कहानी को सच मानने का कोशिश ना करें। अगर आपको यह कहानी पढ़ी अच्छा लगे और आगे सुनने का मन हो तो कमेंट जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें।